कहानी स्टार्ट होती है गजब के शासक से, और इसके बाद हमें सन भी याद रखने। उनका नाम है भारमल। क्या नाम है? भारमल। इसको बेचारे को भारमल भारमल करते हुए क्या है बिहारी बना दियो, बिहारी मल। क्योंकि अलग अलग शिलालेख वगैरह जो भी मिलता है ना, जैसे नाम आ गया इतिहासकार ने वैसे ही सेट कर दिया। तो भारमल या बिहारीमल ये पंद्रह से लेकर पंद्रह तक राज करता है आमेर की गद्दी पर। अब ये देखो पंद्रह और पंद्रह तिहत्तर बात आई तो इसके समकालीन मुगल बादशाह कौन था? अकबर था। समकालीन मुगल बादशाह था। तो पूछे कि समकालीन मुगल बादशाह, समकालीन मुगल बादशाह, तो समकालीन जो मुगल बादशाह था वो था अकबर। वैसे हुमायूं भी थोड़ी देर आया था, लेकिन इंपॉर्टेंट अकबर है। अब होता क्या है कि अकबर चाहता था कि इस आमेर क्षेत्र को मैं अपने क्षेत्र में मिला लूं, लेकिन आगे भारमल था। इनके बीच खूब अनबन होती है। फिर अकबर ने कहा कि अगर मेरे साथ समझौता नहीं किया, क्योंकि अकबर का सिस्टम था, अकबर ने सुलह कुल की नीति बनाई थी, विवाह संबंध बनाना, कोई अगर अधीनता स्वीकार नहीं करता था तो उस पर आक्रमण करता था। अकबर ने भारमल को चेतावनी दे दी, अगर तेने मेरी अधीनता स्वीकार नहीं की, जैसे मैंने कहा वैसे नहीं किया, मैं मिट्टी में मिला दूंगा, आमेर को मिट्टी में मिला दूंगा। और तूने अगर मेरे अपनी पुत्री जोधाबाई, हरकाबाई जोधाबाई के नाटक देख रहे हो ना, पूरो जोधा जोधाबाई अकबर यहाँ इससे संबंधित है, वो सारा का सारा यही कहानी खत्म होती है। देखा होगा उसमें भारमल बना होता है, भगवान दास आते हैं, मान सिंह आते हैं, देखा है ना। तो अकबर ने कहा मैं आमेर को मिट्टी में मिला दूंगा, तब जाके भारमल की पुत्री हरकाबाई जोधाबाई अकबर से शादी करती है। फिर वो कुछ दिन मानती नहीं है अकबर को, क्यों हिंदू धर्म होते है और वो मुस्लिम धर्म होता है। फिर धीरे धीरे जाके बाजियां सीरियल देखा बड़ो प्यार बांट जाए, प्यार सेट हो जाए और वैसे हो जाए। अब यहाँ से प्रश्न देखो, भारमल या बिहारी मल पंद्रह सौ सैंतालीस से पंद्रह सौ तिहत्तर। सबसे पहले अकबर की, अकबर जब मुलाकात करता है किससे? इस भारमल से। सबसे पहले भारमल अकबर से पंद्रह सौ छप्पन में, पंद्रह सौ छप्पन में मजनू, मजनू याद आवा कि मजनू, अनिल कपूर अरबा नाना पाटेकर वाले में मजनू, ठीक है। अकबर से पहली बार मुलाकात हुई थी, मजनू खान ने करवाई थी। पंद्रह सौ छप्पन में मजनू खान ने अकबर से मुलाकात करवाई, एक मुलाकात अकबर से मुलाकात करवाई, मुलाकात करवा दी। पहली मुलाकात में बहुत कुछ हो गया। तब पंद्रह सौ छप्पन में मजनू खान ने, देखो नाम याद रह जाओ मजनू। अब मजनू मुलाकात कराओगे तो मतलब मुलाकात तो बड़ी गजब होगी।
करवा दी। भारमल को लगा यार अकबर ठीक है बंदा, बढ़िया है, सबके लिए सोचता है। अब क्या हुआ, दोबारा फिर बोले भारमल कहता है यार मिलने का फिर जी करता है, ठीक है। अब मजनू खां तो नहीं था, चगताई खां आ गया। कहते पहली बार मिले थे, अब की बार चख के देखने, बस याद रखना इसे। पंद्रह सौ बासठ में सांगानेर के अंदर चगताई खां से फिर मुलाकात हुई दोबारा। पंद्रह सौ बासठ में चगताई खां, चगताई खां की सहायता से अकबर से मुलाकात, फिर अकबर से मुलाकात। कहानी ये थी कि बार बार यही आ रहा था कि अकबर मिट्टी में मिला देगा आमेर। भारमल लगातार इसके संपर्क में रहा इनके मदद से। अब लास्ट बार आ जाता है फरवरी पंद्रह सौ बासठ में। ये मुलाकात बड़ी गजब हुई थी, दिल पे लग गई भारमल के। बोले ठीक है अकबर, अच्छा जवाई बना लेते हैं इसको, जवाई बना लेते हैं। तो पंद्रह सौ बासठ में, फरवरी पंद्रह सौ बासठ में, फरवरी पंद्रह सौ बासठ में भारमल ने अपनी पुत्री, भारमल ने अपनी पुत्री हरकाबाई, देखो नाम अलग अलग होते हैं, हरकाबाई या जोधाबाई का विवाह है, का विवाह सांबर में अकबर से कर दिया, अकबर से कर दिया। आ लियो जी, मुलाकात होती होती लास्ट शादी में। सबसे पहले किसने, भारमल या बिहारीमल ने अकबर से मुलाकात की मजनू खां के सहयोग से पंद्रह सौ छप्पन। पंद्रह सौ बासठ में इन्होंने फिर अकबर से मुलाकात की और एक मुलाकात ये कहाँ की, सांगानेर में, सांगानेर में की थी। और फिर फरवरी पंद्रह सौ बासठ में भारमल ने अपनी पुत्री हरकाबाई या जोधाबाई, अलग अलग नाम आते हैं, इसका नाम मानमती भी आता है, मरियम उज्जमानी आगे जहांगीर इसका नाम रखता है और इसकी शादी कर देते हैं। होगी पंद्रह सौ बासठ में प्रश्न आया हुआ है बहुत बार कि हरकाबाई जोधाबाई का विवाह अकबर से कहाँ हुआ, सांबर में, कब हुआ, पंद्रह सौ बासठ में, किसकी पुत्री थी, भारमल की। ये एक शानदार प्रश्न यहाँ से ये बन गया, क्या राजपुताना का पहला शासक, राजपुताना का पहला शासक, शासक जिसने मुगलों या हम कह सकते हैं अकबर की अधीनता स्वीकार की, कि अधीनता, अधीनता स्वीकार कर, अधीनता स्वीकार कर वैवाहिक संबंध बनाए, वैवाहिक संबंध बनाए। ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है कि राजपुताने का पहला शासक जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार किया, अकबर की अधीनता स्वीकार करके वैवाहिक संबंध बनाए, ये भारमल। टॉप टॉप का प्रश्न है ये, ये समझ लो, संबंध बनाए, ठीक है, वैवाहिक संबंध बना लिए। अब अच्छे संबंध हो गए आमेर के और मुगलों के। इसलिए यहाँ से एक चित्रकला में प्रश्न आता है कि राजस्थान की किस चित्रशैली पर सबसे ज्यादा मुगलों का प्रभाव पड़ा, ये यहाँ से स्टार्ट हो गया, यहाँ सब कुछ मुगलों के थे। अब जाहिर सी बात है कि भारमल ने अपनी पुत्री जोधाबाई अकबर को दे दी तो अकबर बड़ा खुश हुआ, सीधी सी बात होनी है, छोरी दे दी तो खुश हो गया। इस भारमल को खुश करने के लिए अकबर ने, अकबर ने क्या किया, देखो भारमल को उपाधि दे दी। एक तो भारमल को मनसब दे दिया, ठीक है, भारमल को पांच हजार का मनसब दे दिया, कितना, पांच हजार का मनसब, तथा राजा, राजा की उपाधि दे दी। बड़ा खुश हो गया जी, मुगल बादशाह अकबर ने मुझे राजा की उपाधि दे दी है, इससे बड़ी क्या हो सकती है कि हिंदुस्तान का बादशाह जब किसी को उपाधि देता है। और एक उपाधि दे दी इसको मीर उल उमरा, मीर उल उमरा, ये उपाधि दो दे दी, ये बड़ा खुश हो गया। और चार हजार का दे दिया मनसब। भारमल को पांच हजार का मनसब और राजा और मीर उल उमरा की उपाधि, की उपाधि अकबर ने दी। खुश हो गया। अब नाम हो गया इसका राजा भारमल। फिर सब जनता में नाम आता था, राजा भारमल ने अपनी पुत्री दे के अकबर को राजा बन गए, ठीक है। और आपको ये पता फिर सहयोग भी बहुत अच्छा हुआ था। कई बार समझौते अच्छे भी होते हैं, कई बार देखो हम कंडीशन नहीं कह रहे हैं, वो कहते हैं ना कि आप अलग-अलग रियासतों से बिलोंग करते हो, हो सकता है आपके कोई पूर्वज हो या हो। यहाँ सिर्फ जो भी चीज़ें हम चुटकुले वगैरह या कुछ चीज़ें ले रहे हैं वो सिर्फ एग्जाम की दृष्टि से आपको याद रहे, उसके लिए किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना किसी का मकसद नहीं होता है। हमारा एक टारगेट होता है कि हम इन चीज़ों को इस प्रकार पढ़ें कि हमारे याद रहे। ये एक हमेशा ध्यान रखना, किसी धर्म विशेष, किसी जाति विशेष, किसी क्षेत्र विशेष, किसी वंश विशेष, किसी प्रकार का कमेंटमेंट नहीं होता, सिर्फ याद करने का मकसद होता है। एक बात अपने जहन में हमेशा याद रखना। ये हुआ। अब इसको कहते हैं तो हम कह सकते हैं कि प्रथम मुगल राजपूत विवाह ये था। पुत्र जहांगीर ने, इसका पुत्र कौन था? जहांगीर। पुत्र जहांगीर ने जोधाबाई को, जोधाबाई, पुत्र जहांगीर ने जोधाबाई को मरियम उज्जमानी, मरियम उज्जमानी की उपाधि दी। ये बहुत शानदार प्रश्न है, ये प्रश्न बहुत बार पेपर में आया है और मैं कहता हूँ पिछले दो सालों से एग्जामिनर जयपुर के इतिहास के पीछे पड़ा है। अमोर, आमेर और जयपुर के इतिहास से खूब सारे प्रश्न पूछ रहा है, खूब सारे प्रश्न पूछ रहा है। ठीक है, तो पुत्र जहांगीर किसका पुत्र था? इसका पुत्र था, ये इसकी माँ हो गई जोधाबाई। इसको जोधाबाई को मरियम उज्जमानी की इसने उपाधि दी थी। ठीक है, क्लियर हो गया, याद रहेगा, बड़ा शानदार है। और अकबर ने 1570 में जो नागौर दरबार लगाया था वो भी इसके सहयोग से। अकबर ने 1570 में नागौर दरबार, नागौर दरबार भारमल की सहायता से लगाया, भारमल की सहायता से लगाया। ठीक है, बस यहाँ से प्रश्न आता ही आता है फिक्स, अच्छे तरीके से याद रखना। दोबारा मोटी मोटी बात बता देता हूँ। भारमल या भ्यारीमल राजपुताना का पहला शासक जिसने मुगलों यानी अकबर की अधीनता स्वीकार की और विवाहित संबंध बनाए। पंद्रह में सांबर में अपनी पुत्री हरकाबाई या जोधाबाई का विवाह अकबर से किया, जिसका पुत्र उत्पन्न हुआ जहांगीर, जिसने जोधाबाई हरकाबाई को मरियम उज जमाने की उपाधि दी। क्लियर हो गया। अब क्या हुआ कि अधीनता स्वीकार कर ली तो भारमल ने, भारमल ने अपने पुत्र, भारमल ने अपने पुत्र भगवंत दास, भगवंत दास तथा पुत्र मान सिंह को, मान सिंह को पंद्रह में अकबर की सेवा में भेज दिया। अकबर की सेवा में भेजा। ये बहुत गजब का पॉइंट है। जोधाबाई से शादी कर दी और अपना पुत्र मान सिंह प्रथम जो नवरत्न में शामिल हुआ और भगवंत दास, इन दोनों को अकबर की सेवा में भेज दिया और अकबर की अधीनता स्वीकार करके अब रण मिल के काम करने लगे। इस प्रकार पंद्रह ईस्वी में भारमल की हो जाती है मृत्यु और भारमल की मृत्यु के बाद शासक कौन बैठता है? पंद्रह सौ तिहत्तर के अंदर कौन बैठता है? भगवंत दास। कौन बैठता है? भगवंत दास।